वेलकम स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप? आई आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम आपको कराएंगे Excercise5.1 का question_number2 भाई, ठीक है। introduction और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमने पिछली वीडियो में कवर करवा दिया है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके पहले उसको देखें, अच्छे से आपको क्लियर होगा सब कुछ कि क्या करना है हमें इस चैप्टर में, ठीक है। चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर 3 और चैप्टर 4 मैं करवा चुका, NCERT के प्लेलिस्ट के लिंक आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए question_number2 में बोला है examine the continuity of the function f of x two x square minus one at x. यहाँ पे क्या ओनली एट एक्स है भाई, कोई कंडीशन नहीं है greater than equals to less than, ठीक है। अगर ऐसी चीज़ आती है ना हमारे पास ओनली एट एक्स बोला है तो यहाँ पे क्या करते हैं, डायरेक्ट पुट कर देते हैं एक्स की जगह पे 3। तो यहाँ पे सबसे पहले निकाल लेते हैं जैसे एफ ऑफ 3 टू एक्स की जगह 3 का स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ से 3 का स्क्वायर नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन माइनस का वन इक्वल्स टू में सेवनटीन। एक बार के लिए एफ ऑफ 3 निकालो, फिर निकालो लिमिट की फॉर्म में, ठीक है। तो लिमिट की फॉर्म में निकालो, यहाँ पे limit x tends to 3 f of x, तो यहाँ पे limit x tends to 3 two x square minus one, f of x हमारे पास ये है। अब यहाँ पे एक्स की जगह 3 रख दो, तो ये आपके पास क्या जाएगा टू थ्री का स्क्वायर और यहाँ पे माइनस वन इक्वल्स टू में eighteen minus one equals to में सेवनटीन। तो मैंने आपको बताया था introduction में, अगर आपके पास f of three equals to में limit x tends to 3 two x square minus one equals to में सेवनटीन, तीनों चीज़ें इक्वल हों तो आपके पास क्या हो जाता है function continuous, so it is continuous function. तो ये था आपके पास question_number2, बिल्कुल ईजी था वही, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching.